नमस्कार मैं हूं दिपका शर्मा और आप देख रहें क्राइम तक एक ऐसा मर्डर जिसे पुलिस को सुलजाने में केवल 10 तिन लगे अब ये जादा है या कम लेकिन पुलिस ने ये केस सुलजा लिया है 28 अप्रेल की ये बात है जहाँ पर दिली पुलिस को एक कॉल आता है और कॉलर बोलता है कि मेरी दोस्त की मा घर में गिर गई है और उसके सर में से काफी खून भेरा है तो आप आजाएं और इस चीज़ को हैंडल करें इसके बात पुलिस उस मा के घर पर पहुँचती है वहां देखती है तो इतना खून मैं जाता है कि मा की मौत हो जाती है उनका नाम है आशीश जो की कॉलकता की रहने वाली है 86 उनकी उम्र है जो काफी वृद है काफी उम्र हो चुकी है उनका बेटा है सुर्जीद जिसकी शादी हो चुकी है एक बेटी भी है तो सुर्जीत में बताया कि उसकी मा को अर्थराइटिस की दिक्कत थी जिस से वह छड़ी लेकर चला करती थी ज़ीश पहना चल्फिर नहीं पाती थी उसके बाद उसकी बीवी जो है, सुरजीत की बीवी है, शर्मिष्ठा जिसको अपनी सास जदा पसंद नहीं थी, जदा बोल चाल उसकी नहीं थी, पर हां ये है कि अपने पती की मा को वो जदा बात नहीं करती थी, दूर दूर रहना पसंद करती थी, इसलिए जब दोनों के बीच में ये बात आने लेकिन अब मा बेटे का रिष्टा तो ऐसा होता है कि वो अपनी मा को दूर भी नहीं रहने देना चाहता था लेकिन अपना घर भी बरबाद नहीं होने दे सकता था तो सुर्जीत ने एक आईडिया बीच का रास्ता ये निकाला कि अपने जिस घर में वो रह रह रहा था उसके जस्ट सामने एक कमरा किराई पर लिया और उसमर अपनी मा को रहने के लिए भेश दिया इतनी बुजर्ग मा कैसे अपना घुजारा करे कैसे अपने आपको देखे या उसको कुछ तकलीफ होती है तो कैसे पता चले कि उसके बेटे तक वो खबर कैसे पहुचे इसके लिए उसके बेटे ने वहाँ पर एक CCTV कैमरा लगवाया जिसकी लाइव स्क्रीनिंग उसके घर पर होती थी या फोन पर होती थी जिसे वो देख सकता था तो दोनों लोग उसकी बीवी और उसका पती देखते थे कि उसकी मा को कुछ चाहिए या नहीं लेकिन रहना दूर था क्योंकि उसकी बीवी को ये चीज पसंद नहीं थी उसके बाद जब पुलिस वहाँ पर पहुंचती है तो बॉडी को पूस्ट मॉटम के लिए भेशती है बॉडी जब रिपोर्ट आती है तो उसमें पता चलता है कि उसकी जो सिर है उसपर काफी गहरी चोट लगी है और ये कोई आम चोट नहीं है या गिर के लगे ऐसी सब से बीच में पुलिस अपनी जाच जारी रखती है और जब पूछती है वहाँ के जो गाड़ जो पराओसी होते हैं परिवार के जो रिष्टदार होते हैं उन सबसे पूछताच वो करती रहती है जाच उनकी चलती रहती है इस दौरान जो सुर्जीत की बेटी है सुर्जीत और शर्मिष्था की जो बेटी है वो पुलिस को ये पताती है कि उसकी मम्मी को उसकी दादी ज्यादा पसंद नहीं थी मम्मी दादी से ज्यादा बात नहीं करती तो लड़ाई जगड़े होते रहते तो जाहिर सी बात जब अलक घर में रह रहे हैं तो लड़ाईयां हो नहीं थी इसके बाद सुर्जीत की पत्नी शर्मिष्था वार्दात के दिन घर में अकेली थी और जिस घर में उसकी मा रह रहे थी वो बाहर से बन था और उसकी चाबी शर्मिष्ठा के पास उसके घर पर थी अब इस चीज़ का क्या मतलब है वो जानते हैं सुर्जीत ने जो टेबल पर CCTV लगवाया हुआ था जो उसकी मा की तमाम एक्शन्स को कवर करता था और स्क्रीन पर देखता था उसमें फुटेज में पता चला कि 28 एप्रिल सुबा साड़ी 10 बजे के करीब शर्मिष्ठा अपनी सास के पास जाती है जो दूसरा कमरा होता है जस्ट सामने वहां जाती है और उसके हाथ में एक फ्राइंग पैन होता है जिसमें आम तोर पर हम सबजियां बनाते हैं या फ्रा चलता है कि सिर्फ आवाजे आ रही है आपको कैमरे में दिख कुछ रहा है और उसके पीछे से सिर्फ आवाज आ रही आवाज आती है उसके मां की चिलाने की सुर्जीत की मां चिलाती है लेकिन वह इस्ता कवर नहीं होता है लेकिन वह फ्राइंग पैन हाथ में लेकर जा र कि शर्मिष्टा मासे किचन से बाहर निकल कर आती है और अपने कपड़ों को या अपने कपड़े से कुछ चीज़े साफ करने लगते हैं जाय सी बाते हैं वह खून के निशाने या अपने फिंगर प्रिंस मटाने की वह कोशिश करती वह उन सब चीजों की सफाई करती है जो की डेप्थ रिपोर्ट आती है तो उसमें जो मृतिक है जो सुजीत की मा है आशीश उनके सर पर 14 चोट के निशान आते हैं मतलब वह उसकी बहू उन पर कई बार वार करती है और तब तक वार करती रहती है जब तक कि वह मर ना गई हो शर्मिष्टा को अपनी सास पसंद न और अपनी मा को भी उसकी देख रेक कर सके लाइफ सीटीव उसने रखवाया ताकि वह अगर उसे कोई जरुद है तो उसको भी पूरा कर सके लेकिन एक बहू और एक सास में क्या एक इतनी बुज़र्ग मा या एक इतनी बुज़र्ग सास क्या ही उसका बिगाड लेती है क् इस वज़े से उसकी बहुत शर्मिष्ठा ने उसकी जान ले ली तो ये थी पूरी खबर जो आपके सामने रखी गए अब पुलिस ने इन तमाम CCTV फुटेज इसकी वज़े से बयान जो दर्ज किये उसकी वज़े से पोस्ट मॉटम रिपोर्ट जो भी आई इन सब को रखकर श हुआ है